हेलो एबरीवन वेलकम बैक टू मैं चैनल तो कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब घरियस से होंगे तो आज मैं बना रहे हूँ सब्वेबरात स्पेसल सूजे की कतली जो की हर सब्वेबरात में हम बनाते हैं और बहुत ही टेस्टी भी लगता है तो बस इसमें एक छो और अगर आपको मेरी ये वीडियो या रेसिपी जारा सी भी पसंद आएगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ओल पे जरूर कीजेगा कॉमेंट करके बताईएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी तो चलिए फटफच से रेसिपी शूरू करते हैं उसके ल फ्लेम अभी तक मैंने आउन नहीं किया है तो आउन कर लेते हैं और इसको हमें चाशनी बनानी है बेसिकली हमें एक तार की चाशनी बनानी है तो हम क्या करते हैं इसको दूसरे फ्लेम पे ट्रासफर कर देते हैं फ्लेम को स्लो करके ताकि ये पकते रहे और आगे का प्रोस कड़ाई ले लिया है, तो उसी कप से मैं ले रही हूँ, यहाँ पे सूजी बारीक वाली है, कोशिस कीजिएगा कि बारीक वाली ले, दो कप सूजी लेना है, एक कप चीनी, एक कप पानी और सूजी दो कप और मैंने क्या क्या था घी तो हमें शुरू में ही डालना था लेकिन कोई बात नहीं अब हम डाल देते हैं आधे कप के करीब यह घी है आगे और भी घी का इस्तमाल होगा तो आप डालडा भी ले सकते हैं इसे मैंने किनारे में इसलिए डाला है कि कड़ाई जो है गरम से तो बस घी अब मेल्ट हो चुका है तो अब हम सूजी को भूनने लगेंगे सूजी को हमें बहुत ही अच्छे से मीडियम फिलेम पे भूनना है हाई फिलेम पे हमें नहीं भूनना है जल्दी जल्दी हमें काम नहीं करना है इसको अच्छे से टाइम देना है 10-12 मिनट के लिए और अच्छे से इसको भूनना है तो यहाँ पर हमारे सूजी में बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है सौंधी सौंधी सी खुशबू आ रही है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं पहले से बहुत ही ज़ादा चेंज हो गया है तो बस हमारी सूजी जो है तैयार है खुशबू आने लगे तो समझ जाईए कि सूजी बिलकुल भुनके तैयार हो गया है और अब हम चाशनी को चेक कर लेते हैं तो मैंने स्लो फिलेम पे इसे रखा था तो चाशनी अभी तक तैयार नहीं हुआ था यहाँ पे मैंने चार से पाच छोटी लाइची की दाने को निकाल लिया है उसको अच्छे से कूट करके पाउडर बना लिया है और अब हम चेक कर लेते हैं चाशनी को तो चाशनी को चेक करने का दो तरीका है सबसे पहले तो आप चमज से उठाए और लास्ट वाला ड्रॉप बहुत देर से गिरे तो फिर आप समझ जाएए चाशनी हमारा तयार है और दूसरा हम उंगली से चेक कर लेंगे जिसमें एक तार बननी चाहिए तो जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत अच्छे से एक तार बन रहा है तो बस फिलेम को हम बंद कर देते हैं चाशनी हमारा बिल्कुल तयार हो गया है और अब हम सूजी वाला कड़ाई ले लेंगे और चाशनी को इसमें डाल देंगे तो अब मैंने सभी चाशनी को इसमें डाल दिया है फ्लेम को मैंने on करके slow पे रखा है अब हम काम जो करेंगे वो slow पे करेंगे फ्लेम को high नहीं करेंगे तो इतना चाशनी आधा किलो सूजी के लिए एकदम perfect measurement है आप किस तरीके से बनाते हैं मेरे साथ अपना feedback जरूर share कीजिएगा अपनी राय शेयर कीजिएगा कि आप इस तरीके से बनाते हैं या दूसरे तरीके से बनाते हैं तो अब हम इसमें डाल देंगे तकरीवन डेर सर्विंग स्पून घी और आपके पास घी नहीं है तो डाल सकते हैं तो सब मिला के मैंने पौने एक कप घी का इस्तमाल किया है इसे इसका texture और खुश्बू तो बढ़ती ही है खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है तो अब हम इसे slow flame पे भूनना है तो अब हम dry fruit डाल देंगे तो मैंने लिया है यहाँ पे ग्रेट किया हुआ नारियल ग्रेट किया हुआ बारिक काटा हुआ बादाम और काजू dry fruit आप अपने हिसाब से कोई भी ले सकते हैं जो आपको पसंद हो मैंने काजू बादाम और नारियल डाला है तो बस हम इसे अच्छे से भूनते हैं इसे पकाते हैं जैसे ही यह डो फॉर्म में आ जाए इकठा होने लगे कढ़ाई अच्छे से छोड़ने लगे तब आप समझेगा कि यह अच्छे से पक गया है तो जैसा कि आप देख रहे हैं यह बिलकुल तयार लग रहा है बहुत ही अच्छे से इकठा हो गया है तो फ्लेम को हम बंद कर देंगे अभी फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और मैंने क्या किया था एक ट्रे में पहले से ही घी लगा के थोड़े से ड्राइफ्रूट डाल करके रख दिया था ताकि जब भी हम मिठाई को सेट करने जाएं तो हमें थोड़ा भी देर ना हो तो यहाँ पर मैंने सभी को इसमें डाल दिया है और अब हम इसे फैलाते हुए अच्छा से सेट करेंगे ताकि यह चारो तरफ से एक्वल हो जाए तो अगर इस पॉइंट पर आपको जरा से भी यह रेसिपी पसंद आ रही है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बेल को ओल पर जरूर कीजेगा और इस सब्सक्राइब बरात में इस रेसिपी को जरूर ट्राइब कीजेगा इस तरीके से बनाईएगा आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगा मैंने इस अच्छे से फैला करके ऊपर जो है ड्राइफूट डाल दिया है मैंने थोड़े से ड्रा कर टीन होनी मुश्किल है तो हम इस तरीके से अपने मन चाहे साइज और शेप में काच सकते हैं मैं इसको कतली का शेप दे रही हूँ यानी डायमेंज शेप में हम काचने वाले हैं तो आप देख सकते हैं बहुत ही असानी से बहुत ही टेस्टी सा हमारा मिठाई बन के त्यार है सूजी का तो इसको मैंने काट दिया है और अब हम इसको ठंडा होनी के लिए रख देंगे थोड़ा सा प्रेस कर दे रही हूँ ड्रै फ्रूट जो उपर उपर है तो बस हम इसे ठंडा होने के लिए रख देते हैं फिर दिखाते हैं आपको तब तक आप मेरे चैनल को सपोर्ट कीजे मुझे सब्सक्राइब करके तो यह बिल्कुल सेट हो चुका है तो अब हम एक छोटा सा काम करना है फ्लेम को हम अन कर देंगे और मिठाई वाली ट्रे को हम इसके उपर तीन सेकेंड के लिए रखेंगे चारों तरब से घुमाते हुए इससे क्या होगा जो घी हमने पहले से लगाया हुए ट्रे में वो शेप में थोड़ा सा नाइफ चला देंगे ताकि हमारी मिठाई जो है असाने से निकल जाए तो शुरू में एक पीस निकालने में थोड़ी सी साधानी रखें बाकी एक पीस निकलने के बाद सब अच्छे से निकल जाते हैं तो यह मिठाई बहुत ही टेस्टी बहुत ही य अगर पसंद आई है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब लाइक और अपने फैमिली और फ्रेंच में शेयर करना मत भूलेगा तो जैसा कि आप देख रहे हैं बहुत ही असानी से सारे पीसे अब निकलने लगे हैं तो मिलते एक नए रेसिपी के साथ अल्ला हाफीज